Hello and welcome back to the channel. So आज का टॉपिक थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं five most deadliest snake in the world के बारे में कि कौन-कौन से ऐसे Snake हैं जो अगर इंसान को काट ले तो उनका बचना मुश्किल हो जाएगा। सो अकॉर्डिंग टू WHO, जो कि है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उनके मुताबिक पूरे दुनिया में 600 ऐसे Snake के स्पीसीज़ हैं जो जो वेनमस होते हैं। अब वेनमस और पॉइजनस में क्या अंतर होता है? तो अंतर बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देखिए, अगर कोई भी चीज़ आप खाते हैं और उसकी वजह से आपके बॉडी में पॉइजन फैलता है तो उसे पॉइजनस बोला जाता है। और कोई भी ऐसा एनिमल आपको काटता है और उस कारण से आपके बॉडी में पॉइजन फैलता है तो उसे आप वेनमस बोलते हैं। सो, जितने भी Snake होते हैं वो वेनमस होते हैं, ना कि पॉइजनस। बट इन 600 स्पीसीज़ में से 200 ही ऐसे स्पीसीज़ हैं ना जो ज़्यादा डैमेज पहुंचाते हैं ह्यूमंस को। बाकी जो है वो चूहे वूहे को ज़्यादा डैमेज पहुंचाएंगे, स्मॉल एनिमल्स को ज़्यादा डैमेज पहुंचाएंगे, लेकिन ह्यूमंस को नहीं। सो स्नेक्स को तो लोग बहुत अलग तरीके से भी डिफ्रेंशिएट करते हैं, जैसे कि उसके जहर के एक ड्रॉप से कितने मतलब इंसानों की मौत हो जाएगी। बट आज हम लोग इसको सिंपल रख रहे हैं कि ऐसे स्नेक्स जो मतलब एक बार इंसान को काटेंगे ना तो उसका फैटेलिटी रेट कितना होगा, मतलब कि कितना परसेंटेज चांस होगा कि वो इंसान बचेगा या फिर मरेगा। ठीक है, तो विदाउट लेट किए हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो, पहला जो स्पीसीज़ है हम लोगों के Snake का वो है Inland taipan. सो इसका फैटेलिटी रेट की अगर हम बात करें, मतलब अगर इसके काटने से कितना परसेंटेज चांस है कि वो इंसान मर जाएगा, तो इसका फैटेलिटी रेट है 80%। और इसके Venom को पैरालाइजिंग Venom भी बोला जाता है। और इसमें बहुत सारे चीज़ प्रेजेंट होते हैं इसके toxic में, जो कि होता है टाइपॉक्सिन, Neurotoxin, प्रोकोएगुलेशन, मायोटॉक्सिन, और ये सब तरीके के टॉक्सिन्स इसके Venom में प्रेजेंट होते हैं, जो वो क्या करते हैं हमारे बॉडी में हेमरहेजिंग कर देते हैं। अब हेमरहेजिंग क्या है? सो हेमरहेजिंग क्या होता है ना, सिंपली जब भी हमारा बॉडी मतलब ब्लड का लॉस होने लगता है हमारे बॉडी में, चाहे वो एक्सटर्नली हो या फिर इंटरनली, तो क्या होता है उसे हम लोग बोलते हैं हेमरहेजिंग। सो ये उसी को लीड कर देता है, मतलब इसका Venom हमारे ब्लड को मारने लगता है। इस वजह से क्या होता है, हमारे मसल्स टिश्यू और ब्लड टिश्यू जो होते हैं या फिर ब्लड वेसल्स आप बोल सकते हैं, वो जो होते हैं वो फेल होने लगते हैं और आखिरकार एक इंसान पैरालाइज होकर मौत की तरफ बढ़ जाता है। सो, दूसरा Snake जो हमारा है उसे बोलते हैं हम लोग Eastern Brown Snake, या फिर कॉमनली इसे बोला जाता है कॉमन ब्राउन Snake. ये दुनिया का दूसरा नंबर पे सबसे ज़्यादा वेनमस लैंड Snake माना जाता है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में जितने भी snake bite से मौतें होती हैं उनमें से 60% जो मौतें हैं वो इसके खाते में हैं। कहने का मतलब, अगर मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया में एक सौ आदमी की मौत हो रही है तो उसमें से साठ आदमी की मौत जो है इसके काटने से होती है। मेनली क्या होता है ना कि इसके काटने से हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम काम करना बंद कर देता है, इस वजह से हेमर हैजिंग भी होता है, कार्डियोवैस्कुलर कोलैप्स भी होता है, साथ साथ कार्डियक अरेस्ट भी होता है। कार्डियक अरेस्ट और हार्ट अटैक दो डिफरेंट थिंग है, आप इंटरनेट पे उसे देख सकते हैं। जो तीसरा नंबर पे हमारा Snake है उसको बोला जाता है Coastal Taipan. सो ये नॉर्दर्न एंड ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। हाँ, आप ये सोच रहे होंगे कि ज़्यादातर venomous snake जो है वो ऑस्ट्रेलिया में क्यों पाया जाता है, तो मैं आपको एक बात बता दूं कि मेजॉरिटी अगर वेनमस चीज़ का देखा जाए ना तो वो मेजॉरिटी ऑस्ट्रेलिया एंड अफ्रीका में ही पाया जाता है। और अगर ऑस्ट्रेलिया में ये भी बोला जाता है कि अगर कभी भी आप ऑस्ट्रेलिया जाएं तो अपना जूता दोबारा पहनने से पहले चेक ज़रूर कर लें। सो ऑस्ट्रेलिया में इसे एक venomous snake के रूप में भी रूप में क्या देखा जाता है, ये venomous snake है ही। सो, क्या होता है, ये जो Snake है ये किसी पर्सन को विद इन एन आवर किल कर सकता है। इसका toxic जो है, इसका Venom जो है इतना खतरनाक होता है। जो चौथे नंबर पे हमारा Snake आता है वो है King cobra. सो इसका फैटेलिटी रेट जो है वो बस 50 टू 60 परसेंट होता है। सो, इसे लॉन्गेस्ट venomous snake भी बोला जाता है क्योंकि ये मैक्सिमम 5.5 मीटर तक बड़ा हो जाता है, आप सोच नहीं सकते। अगर मैं ऐसा बोलूँ ना तो मैं बोल सकता हूँ ना कि ये किसी भी सिक्स फीट के इंसान के आँख में आँख मिलाकर नैन मटक्का भी कर सकता है। सो, ऐसे इसे उतना खतरनाक Snake इस वजह से नहीं माना जाता है इंडिया में क्योंकि ये ज़्यादातर ह्यूमंस पे अटैक नहीं करता है। आज तक बस इंडिया में इसके काटने से बस चार लोगों की मौतें हुई हैं। सो, ये मेनली पाया जाता है साउथ इंडिया में, इंडोनेशिया में एंड फिलीपींस में। That is हम लोग बोल सकते हैं कि ये मेनली साउथ एशिया ही में पाया जाता है। सो, आखिरी में आता है दुनिया का सबसे ज़्यादा venomous snake जिसका फैटेलिटी रेट है हंड्रेड परसेंट। मतलब अगर इस Snake ने आपको काटा तो आपकी मौत होना तय है। और उस स्पीसीज़ का नाम है Black mamba. इसका नेटिव अफ्रीका का है, स्पेशली ईस्टर्न अफ्रीका का है। इसके पास एक्सट्रीम toxic Venom होता है। इसे one of the fastest snake भी इस वजह से बोला जाता है क्योंकि अगर ये ज़मीन पे चल रहा होता है तो ये अपना रफ्तार 19 किलोमीटर पर आवर तक भी ले जा सकता है। ये Snake जो होता है वो 4 मीटर तक लंबा हो सकता है। साथ साथ क्या है कि इसके काटने से अफ्रीका में हर साल बीस हज़ार लोगों की मौतें हो जाती हैं। बट ऐसा मेनली माना जाता है ना कि ये इंसानों पे हमला नहीं करते हैं, लेकिन अपने प्रोटेक्शन की वजह से वो कभी-कभी इंसान पे हमला करते हैं। फिर भी ये King cobra के मुकाबले इसका आंकड़ा जो है बहुत ज़्यादा है। So thank you guys for watching this video. आज का वीडियो बस यहीं तक था। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय।